सो गाइस, अगर आप हमारे रेगुलर व्यूअर है तो आपको अच्छी तरह से पता होगा मेरे A54 5G smartphone में जब One ui 6.0 का अपडेट आया था तो मैंने इसके इंस्टॉलेशन वाली वीडियो अपलोड की थी, साथ ही उसमें आपको इसके चेंजेस बताए थे और इसके फीचर्स को लेकर और One ui 5.1 और One ui 6.0 का कंप्लीट कंपैरिजन वाला वीडियो अपलोड किया था। अब उन वीडियोस में एक कॉमन कमेंट मुझे लगातार हर एक वीडियो में बार बार आ रहा है कि One ui 6.0 update के बाद में samsung ने गैलरी से बहुत ही useful feature add portrait effect वाले फीचर को रिमूव कर दिया है जो हमें One ui 5.1 में मिलता था। अब क्या है ये add portrait effect वाला फीचर? पहले क्या होता था कि One ui 5.1 में हमें गैलरी ओपन करने के बाद में अगर हम किसी भी पिक्चर को ओपन करते थे तो यहां पर हमें 3 डॉट्स पर टैप करना होता था और जो add portrait effect वाला फीचर है वो हमें यहीं पर देखने को मिलता था, जैसा कि है मेरे पास यहाँ पर A52s 5G और इसमें हम किसी भी फोटो को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद में यहाँ पर 3 डॉट्स पे टैप करते हैं जो कि पहले यहाँ पर नीचे की तरफ हुआ करता था, लेकिन samsung ने One ui 6.0 update के बाद में इसको ऊपर शिफ्ट कर दिया है। यहाँ पर हम 3 डॉट्स पर टैप करते हैं और 3 डॉट्स पर टैप करने के बाद में हमें जो add portrait effect वाला फीचर है वो यहीं पर देखने को मिलता था। लेकिन अब क्या हुआ है कि One ui 6.0 update के बाद में 3 डॉट्स पर टैप करने के बाद में यहां से इस फीचर को रिमूव कर दिया गया है, जिसको लेकर काफी सारे लोग परेशान हैं। बहुत सारे कमेंट्स ये भी आए कि One ui 6.0 update बिल्कुल बेकार है और samsung ने बहुत ही यूजफुल फीचर को रिमूव कर दिया है। अब देखिए add portrait effect वाला फीचर बहुत ही यूजफुल फीचर है। अगर आपको नहीं पता है तो यहां पर अगर आप टैप करेंगे तो पहले One ui 5.1 update में जो मेरे A52s 5G smartphone में रन कर रहा है, इस पर आप अगर टैप करते हैं तो टैप करने के बाद में यहां पर ऑटोमेटिकली आपके फोटो में ये Portrait Effect को ऐड कर देगा। अब जैसे कि आप देख सकते हैं Portrait Effect ऐड कर दिया है और यहां पर हम इसकी इंटेंसिटी सेट कर सकते हैं। यहां पर देख सकते हैं मैंने 7 पे कर दी है और इंटेंसिटी आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी हो गई है। और कुछ इस तरह से हम यहां पर फोटो को क्लिक करने के बाद में भी Portrait Effect को ऐड कर सकते थे जो हमें मिलता था यहां पर 3 डॉट्स पर टैप करने के बाद में। लेकिन यहां पर जो One ui 6.0 update है उसको लेकर बहुत सारे लोग परेशान हो चुके हैं क्योंकि यहां पर कहीं भी हमें वो फीचर नहीं दिख रहा है। लेकिन गाइस यहां पर आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, फाइनली वो फीचर यहीं कहीं है लेकिन आपको नजर नहीं आ रहा है। वो आपको मिलेगा यहां पर डिटेल्स में। जैसे कि आप देख सकते हैं ये डिटेल्स वाला जो आप आइकन देख रहे हैं जिसमें आई लिखा हुआ है, उसमें अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहां पर छोटे-छोटे स्टार्स भी बने हुए हैं। इसका मतलब यहां पर अंदर ही वो फीचर आपको देखने को मिलेगा। इस पे आप टैप करेंगे तो टैप करने के बाद में ऊपर जो ऑप्शंस है वो ओपन हो चुके हैं। सबसे पहले यहां पर रीमास्टर, Portrait Effect और ऑब्जेक्ट इरेजर वाला ऑप्शन हमें यहां पर देखने को मिलता है। तो यहां पर फाइनली वो फीचर है यार, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। बहुत से लोगों ने तो फोन को अपडेट भी नहीं किया क्योंकि उनको लगा कि यार इस अपडेट में हमें ये फीचर यूज करने के लिए नहीं मिलेगा। तो फाइनली आपका जो फीचर है वो यहां पर है। इस पर टैप करते हैं और टैप करने के बाद में देखिए यहां पर इसका जो इफेक्ट है वो भी चेंज कर दिया है, एनिमेशन भी चेंज कर दिया है और फाइनली हमारे फोटो में Portrait Effect है वो ऐड हो चुका है। और यहां पर है हमारी इंटेंसिटी, जिसको मैंने यहाँ पर बढ़ा दिया और इसको अप्लाई करते हैं और अप्लाई करने के बाद में देख सकते हैं हमारे फोटो में Portrait Effect ऐड हो चुका है, जिससे कि आपको कुछ इस तरह का यहाँ पर रिजल्ट देखने को मिलेगा। सो फाइनली आप One ui 6.0 update को अपने फोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। One ui 6.0 update में भी ये फीचर है, लेकिन उसे अब यहाँ पर शिफ्ट कर दिया गया है। अब यहाँ पर एक बात और है, जैसे कि मैं सेकंड वाला फोटो लेता हूँ, यहाँ पर अब मैं टैप करूंगा, टैप करने के बाद मैं यहाँ पर देखूंगा तो यहाँ पर वो फीचर नहीं आ रहा है। इसका मतलब यार ये फीचर कहीं किसी फोटो में काम कर रहा है, किसी फोटो में काम नहीं कर रहा है। तो यार इसके लिए भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है। क्या होता है कि किसी भी फोटो के अगर फेस को ये डिटेक्ट नहीं कर पाएगा तो यहां पर Portrait Effect वाला ऑप्शन नहीं आएगा। जैसे अभी फिलहाल के लिए फेस को डिटेक्ट नहीं कर पा रहा है, उसकी वजह से यहां पर वो ऑप्शन हमें देखने को नहीं मिल रहा है। अब जैसे मैं इस फोटो को क्रॉप कर देता हूं, इसको थोड़ा छोटा कर देता हूं, जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको रिमूव करके, उसके बाद में देखते हैं कि फिर वो ऑप्शन आता है या नहीं आता है। जैसे कि मैं यहाँ पर इस फोटो को थोड़ा सा छोटा कर देता हूं जिससे कि फेस डिटेक्ट हो जाए। अब मैंने इस फोटो को क्रॉप कर लिया है। क्रॉप करने के बाद में अब मैं यहाँ पर डिटेल्स में जाऊंगा तो अब आप यहाँ पर वो फीचर देख सकते हैं जो कि आ चुका है। इस पर टैप करेंगे तो इस फोटो में भी जो Portrait Effect है वो ऐड हो जाएगा। सो गाइस आई होप कि आपको इस वीडियो से हेल्प मिल पाएगी आपको इस फीचर को ढूंढने में कि कहां पर है ये फीचर, क्योंकि यार बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे तो मुझे लगा कि इस फीचर को लेकर जो वीडियो अपलोड करना है वो बहुत ही जरूरी है। गाइस यही सब कुछ था इस वीडियो में। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो यार जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आगे भी इसी तरीके interesting informative and useful videos के लिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार क्या कर रहे हो, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि बहुत ही जल्दी A52s 5G smartphone में भी One ui 6.0 का अपडेट आने वाला है और वीडियो आपको चैनल पर बहुत ही जल्दी देखने को मिलने वाली है। सो मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks a lot for watching.